नमस्ते, welcome to my channel live life healthy and beautifully. आज की रेसिपी है मटर पुलाव। आज हम देखेंगे खिले खिले चावल बनाने की ट्रिक। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमें चाहिए भीगे हुए चावल, पानी, कुछ खड़े मसाले, जावित्री, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च। और हम डालेंगे मटर। कढ़ाई में घी को गरम कर लें। अब हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा भुनने पर डाल दें खड़े मसाले। अब हम डाल देंगे मटर। मटर को कुछ देर के लिए भून लेंगे। कुछ देर मटर को ढककर पका लें। चावल बनाने के लिए मैंने चावल को आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इस पानी को हम निकाल देंगे। ये पानी हमें चावल बनाने के लिए यूज़ नहीं करना है। यही सीक्रेट है खिले खिले चावल बनाने का। अब इन चावल को हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसमें डालेंगे दो गुना पानी। चावल पहले से भीगे हुए थे तो दो गुना पानी में चावल आराम से बन जाएँगे। अगर आप चावल भिगोते नहीं हैं पहले तो उसमें ढाई गुना पानी डालकर बना लीजिए। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालें। नमक को अच्छे से मिला लेंगे। चावल को धीमी आंच पर पानी सूखने तक ढककर पका लें। चेक कर लेते हैं। चावल का पानी सूख गया है, ये देखिए नीचे। और चावल का देखिए एक एक दाना बिल्कुल अलग है। चावल को सर्व कर लेते हैं। इसे आप खाएँ राजमा, छोले, चने, किसी भी करी सब्जी के साथ ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। मैंने बनाए हैं आज आलू छोले की सब्ज़ी, तो मैं इसे सब्ज़ी के साथ सर्व कर रही हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.